Astrology एक डिवाइन दैवी विद्या है और अभी आप देख रहे हैं जो आजकल लेक्चर्स चल रहे हैं वो पंच महापुरुष योग के बारे में आपको बता रहे हैं। तो पंच महापुरुष योग मतलब जिसमें पांच योग बनते हैं। इन पांच योगों में अभी तक हम आपको मंगल से बनने वाला रुचक योग, बुध से बनने वाला भद्र योग और बृहस्पति से बनने वाला हंस योग और शुक्र से बनने वाला मालव्य योग के बारे में बता चुके हैं। आज जो एक और आखिर योग इसका पंच महापुरुष का योग बनता है शनि से, तो उसका नाम है शश योग, शश योग। तो इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे, जो कि शनि से बनने वाला एक पंच महापुरुष योग है। <clears throat> तो बाकी योगों की तरह ये भी जब शनि जन्म लग्न या चंद्र लग्न या दोनों लग्नों से केंद्र स्थान में, कुंडली के केंद्र स्थान यानी एक नंबर, चार नंबर, सात नंबर, दस नंबर में बैठें और अपनी स्वराशि, अपनी ही राशि, यानी इनकी दो राशियां हैं, दस नंबर और ग्यारह नंबर। दस नंबर है मकर राशि कैप्रिकॉर्न और ग्यारह नंबर मतलब एक्वेरियस या कुंभ राशि, या अपनी उच्च या एग्जल्टेड राशि में अगर बैठें जो कि वो तुला राशि, लिब्रा राशि है, तब ये शश योग बनेगा, पंच महापुरुष योग, राइट। तो जन्म लग्न या चंद्र लग्न या दोनों लग्नों से जब शनि केंद्र स्थान, कुंडली के केंद्र स्थान एक चार सात दस में अपनी ही राशि दस नंबर या ग्यारह नंबर राशि में बैठें या अपनी उच्च राशि एग्जल्टेड राशि तुला राशि में बैठें सात नंबर में, तब ये शश योग नाम का एक बहुत ही शुभ योग बनता है और ये भी एक रेयर योग है और एक बहुत ही अच्छा महापुरुष योग बनता है ये, राइट। तो इसके बनने के लिए ज़रूरी है, जैसे बाकी योगों में बताया आपको कि ये शनि जो है वो योग कारक होने चाहिए, यानी अच्छे घरों के लॉर्ड्स होने चाहिए तभी बनेगा। अच्छे घरों के लॉर्ड्स हों, इसके अलावा या तो स्वयं लग्नेश हों या फिर लग्नेश के मित्र हों और डिग्री वाइज वो स्ट्रांग होने चाहिए, डिग्री बढ़िया होनी चाहिए इनकी, तभी वो स्ट्रेंथ आएगी इनके अंदर और तब ये, ये शश योग बनेगा। लेकिन अगर सपोज़ आपको दिखाई दे रहा है कि ये जन्म लग्न या चंद्र लग्न से केंद्र में बैठे हैं शनि यहाँ, लेकिन वो मारक होके बैठे हैं, मान लीजिए मारक होके यानी कि अच्छे घरों के लॉर्ड्स नहीं हैं और इस मान लीजिए अपनी नीच राशि में है, शत्रु राशि में है या लग्नेश के शत्रु हैं और डिग्री वाइज भी बहुत कम या बहुत ज़्यादा डिग्री है, तो उस केस में इनफेक्टिव हो गए, तो फिर वो योग नहीं बनेगा। या इनके ऊपर मारक ग्रहों की दृष्टि आ जाए, मंगल है या राहु है, केतु है, जो मारक होके इनके ऊपर दृष्टि डालें, या तीन छः आठ बारह के लॉर्ड्स इनके ऊपर दृष्टि डालें या कोई संबंध बनाए इनके साथ में, उस केस में फिर ये शश योग नहीं बनेगा। तो शश योग जो है बनने के लिए जो कंडीशंस आपको बताई वो जब तक फुलफिल नहीं होगी ये शश योग नहीं बनेगा। और ये अगर बनता है तो फिर बहुत ही ज़्यादा एक शुभ योग और रेयर योग है पंच महापुरुष योग, राइट।
तो शनि जब ये केंद्र में बैठेंगे, शुभ होके, योग कारक होके, तो मानी बात है कि बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। कोई भी ये जो शुभ ग्रह होता है जब केंद्र में बैठते हैं तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं और अपनी स्ट्रेंथ, अपना बल जो है वो लग्न को देते हैं। इनकी वजह से लग्न बहुत मजबूत होती है और जब लग्न मजबूत होगी व्यक्ति की तो फिर क्या होगा, वो व्यक्ति जो है बहुत ही उसका भाग्य बहुत बढ़िया होगा, वो सुंदर होगा देखने में और रिच होगा, मान सम्मान प्रसिद्धि उसको मिलेगी और उसको किसी वो हाई पोस्ट पर ही रहेगा, राइट। तो ये सब सारे गुण आएंगे इनके अंदर अगर ये शश योग बनता है तो। अब मान लीजिए किसी योग, किसी कुंडली में शश योग बना और सारी कंडीशंस फुलफिल हो रही हैं, सब बहुत बढ़िया तरीके से वो योग कारक है और अपनी उच्च या स्वराशि में बैठ के योग वो शश योग बना रहे हैं, तो फिर क्या फल मिलेंगे। ऐसा व्यक्ति जो है फिर बहुत ही हेल्दी होगा, उसकी हेल्थ बहुत अच्छी होगी। हालांकि उसका चेहरा जो है थोड़ा छोटा होगा और आइज़ जो है थोड़ा सा बहुत ही प्रोमिनेंट नहीं होगी, वो आइज़ थोड़ा सा गड्ढे में जैसे रहती हैं इस तरीके से, और उसके दांत छोटे होंगे और चेस्ट उसकी बहुत ज़्यादा चौड़ी नहीं होती, वो पतली चेस्ट का होता है और लेकिन थाइज इसकी बड़ी मजबूत होती हैं, जांघें जो हैं बड़ी मजबूत होती हैं और बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं दिखता ऐसा व्यक्ति शश योग वाला, लेकिन उसके गुणों की वजह से, उसकी उसके इतनी अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी जो होती है उसके गुणों की वजह से लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और स्पेशली जो अपोजिट सेक्स वाले हैं उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और उसका बड़ा मान सम्मान सोसाइटी में होता है। और उसके हाथ पैर पे अगर आप देखें तो आपको ये चिन्ह मिलेंगे, जैसे शंख का चिन्ह है या शंख है, चक्र है, गदा है, वीणा है या मृदंग है या कमल का फूल की तरह कोई ना कोई चिन्ह आपको मिलेगा। ऐसे ही जितने भी पंच महापुरुष योग हैं सबके हाथ पैर में ऐसे चिन्ह मिलेंगे आपको। और ऐसा व्यक्ति जो है शश योग वाला बड़ा लेबोरियस होता है, बहुत मेहनती होता है वो, और वो जल्दी हार नहीं मानता, जो उसका टारगेट है उसको अचीव करेगा वो, और वो बहुत ही रिच होता है और धैर्यवान होता है, पेशेंस वाला होता है और बड़ा जीवन में सुखी होगा और सम्मानित होगा, सोसाइटी में उसको सम्मान मिलेगा और प्रतिष्ठावान, ऐश्वर्यवान होगा और इसकी एज ज़्यादा होती है, दीर्घायु होता है। ये सब फल मिलेंगे। और मान लीजिए कि कोई कोई व्यक्ति जो है बहुत ही गरीब परिवार में जन्म लिया उसने और उसकी कुंडली में ये शश योग बन रहा है, जो शुभ योग है शश योग बन रहा है, तो ऐसा व्यक्ति गरीब परिवार में जन्म लेकर भी वो किसी न किसी तरह से बहुत ज़्यादा रिच हो जाएगा बाद में और किसी हाई पोस्ट पर ही पहुंचेगा। वो सर्विस में रहे, बिजनेस में रहे, पॉलिटिक्स में रहे, हमेशा एक हाई पोस्ट पर ही रहेगा। और ऐसे व्यक्ति जो हैं बड़े मातृभक्त होते हैं, मदर की बहुत सेवा करते हैं, मदर से अटैचमेंट अच्छा रहता है उनका, और उसे बहुत ही स्वच्छता पसंद है, सफाई पसंद है और डिसिप्लिन लाइफ में उसको बहुत पसंद होती है और अपना काम जो है प्लान्ड वे में करते हैं। तो इस तरीके से प्लान्ड वे में काम करने से उसको और डिसिप्लिन मेंटेन करने से उसको हमेशा सक्सेस मिलती है। और ऐसे व्यक्ति बड़े ऑफिसर्स होते हैं, जहाँ रहेंगे ऑफिसर्स रैंक पे रहेंगे या इंजीनियर, डॉक्टर, जज की पदवी पर रहेंगे या एडवोकेट रहेंगे। और इसके अलावा ज़मीन मकान से इनको बहुत फ़ायदा होता है। और ये ऐसी चीज़ों में व्यापार कर सकते हैं जैसे कि शराब है, चमड़ा है, लोहा है, जो शनि से रिलेटेड चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों में ये अपना बिज़नेस बढ़िया कर सकते हैं और बिज़नेस में बहुत सफल होंगे। पॉलिटिक्स में रहेंगे तो बहुत प्रसिद्ध होंगे, कोई अच्छा लीडर बनेगा या कोई मंत्री के पद पे रहेंगे और गांव का प्रधान हो या शहर का मेयर हो, ऐसी पोस्ट पे रहेंगे। इसके अलावा बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस होते हैं और रिलीजन में अपना कैरियर बना सकते हैं। तो इनके लिए बहुत सारी फील्ड्स हैं ये, लेकिन जहाँ भी रहेंगे हाई पोस्ट पर और बहुत ही ज़्यादा प्रतिष्ठावान ऐश्वर्यवान रहेंगे। और लेकिन अगर मान लीजिए कि ये शश योग बन रहा है, शश योग बनते हुए भी वो शुभ है, लेकिन फिर भी उसके ऊपर अगर मारक चंद्रमा या सूर्य या किसी और अशुभ ग्रह की दृष्टि पड़ रही है, उस केस में फिर ये स्वभाव, चूंकि शनि का है नेचर, कि ये स्वभाव से थोड़ा दुष्ट प्रकृति का होगा, वो कठोर हृदय का होगा और उसकी वाणी जो है थोड़ा सा रफ होगी और क्रोधी स्वभाव का होगा और दूसरों की कमज़ोरी समझने वाला होगा और इसके जो है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी हो सकते हैं, ऐसे अपोजिट सेक्स वालों से इनके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी हो सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको बहुत सारा डिटेल बताया, ये सब शश योग जिसकी कुंडली बनेगा इस तरीके से उसके रिजल्ट्स होते हैं। अब ये तो एक जनरल हुआ, अभी मान लीजिए किस कुंडली किस हाउस में बन रहा है, क्यों केंद्र स्थान में बनना है, एक नंबर, चार नंबर, सात या दस में बनेगा। अब मान लीजिए केंद्र में बना है, यहाँ पे शनि बैठ गए, तो शनि के बैठने से क्या होगा, यहाँ पर व्यक्ति का जिससे जैसा बताया बहुत हेल्दी होगा, उसको रोग नहीं होगा, रोग होगा भी तो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। और चेहरा जैसे पतला और आंखें थोड़ा सा गड्ढे के अंदर ऐसे रहती हैं, और यहाँ पर रहने से उसको कोई गंभीर बीमारी भी हो सकती है, क्योंकि शनि क्या है, ये रोग के कारक हैं। तो यहाँ पर रह के व्यक्ति को वो सिर से रिलेटेड या चेहरे से रिलेटेड कोई बीमारी इनको हो सकती है, राइट। मान लीजिए इसके अलावा यहाँ बैठेंगे तो यहाँ पे थर्ड दृष्टि यहाँ पड़ेगी, साहस पराक्रम बढ़ेगा, छोटे भाई बहन से इनको फ़ायदा होगा या छोटे भाई बहन को ये सपोर्ट करेंगे। यहाँ से दृष्टि देखिए यहाँ पे पड़े पड़ेगी तो मैं मैरिड लाइफ बहुत अच्छी होगी, बिजनेस में अगर पार्टनरशिप का बिजनेस है उसमें बहुत फ़ायदा होगा। यहाँ टेंथ दृष्टि यहाँ टेंथ हाउस से पड़ेगी, जिसकी वजह से कैरियर है, सर्विस है, बिजनेस है, इसमें बहुत फ़ायदा होगा, मान सम्मान होगा, ऐश्वर्यवान होगा, उसकी इच्छा सब पूरी होंगी, ये सब सारे अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। मान लीजिए कि यहाँ पर आया, ये फोर्थ हाउस में यहाँ शनि बैठ गए, यहाँ बैठ के वो शश योग बना रहे हैं, उस केस में क्या होगा, ये व्यक्ति बड़ा सुखी होगा, इसकी मदर को बड़ा सुख मिलेगा, ज़मीन मकान से रिलेटेड बहुत फ़ायदा, कन्वेंस से रिलेटेड फ़ायदा होगा। इनके सबॉर्डिनेट्स जो हैं वो इनको बहुत सपोर्ट करेंगे और अगर पॉलिटिक्स में है तो जनता से बड़ा सपोर्ट मिलेगा। यहाँ से थर्ड दृष्टि देखिए यहाँ पे आएगी तो रोग नाम की चीज़ ही नहीं है, बहुत कम रोग या शरीर की इम्यूनिटी पावर इतनी बढ़िया होगी कि जो अगर कोई रोग होगा तो भी बहुत जल्दी ठीक होगा, शत्रु इन पे हावी नहीं हो पाएंगे। ये इसके अलावा कर्ज वर्ज लेने की तो सवाल ही नहीं उठता। मुकदमे में अगर होगा तो मुकदमे में इसकी विजय होगी। <clears throat> यहाँ से सेवेंथ दृष्टि देखिए टेंथ हाउस पे, वहाँ आपको बताया वही जो कैरियर और ये सब सर्विस में बिजनेस में अच्छे पद पे रहेंगे, मान सम्मान होगा। और टेंथ दृष्टि यहाँ पड़ेगी तो पर्सनैलिटी बहुत बढ़िया होगी, लेकिन क्रोधी स्वभाव हो सकता है और वाणी थोड़ा सा इनकी रफ हो सकती है, राइट। यहाँ अगर बैठते हैं मान लीजिए तो यहाँ पे ये इस जगह सेवेंथ हाउस में बैठ के मैरिड लाइफ बढ़िया और इसके अलावा सुख शांति रहेगी घर में। और अगर पार्टनरशिप का बिजनेस है उसमें बहुत फ़ायदा। यहाँ पर है भाग्य हमेशा साथ देगा, फादर को बहुत फ़ायदा होगा, फादर से सपोर्ट मिलेगा या फादर की केयर करेंगे। और इसके अलावा सेवेंथ दृष्टि यहाँ वही जो पर्सनैलिटी वाला आपको बताया, यहाँ अच्छा फल। और टेंथ दृष्टि यहाँ पर ये फोर्थ हाउस का बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे। मान लीजिए कि यहाँ बैठे, ये टेंथ हाउस में बैठ के अगर शश योग बन रहा है तो इससे रिलेटेड जो आपको फल बताए बहुत अच्छे फल मिलेंगे। थर्ड दृष्टि देखिए यहाँ पर पड़ेगी ट्वेल्थ हाउस पे, तो यहाँ पर पड़ने से इनका एक्सपेंडिचर जो है वो ज़्यादा तो होगा, लेकिन एक्सपेंडिचर अच्छी चीज़ों में होगा, शुभ चीज़ों में होगा। और विदेश यात्रा भी हो सकती है ऐसे व्यक्ति की। और ये हुआ। इसके अलावा सेवेंथ दृष्टि यहाँ पड़ेगी तो फोर्थ हाउस के जो रिजल्ट्स बताए अच्छे होंगे। और टेंथ दृष्टि यहाँ पड़ेगी सेवेंथ हाउस पे तो इससे रिलेटेड फल जो आपको ऑलरेडी बता चुके हैं वो सब बढ़िया फल होंगे, राइट। तो इस तरीके से डिफरेंट हाउसेज में बैठने से ये सब फल मिलेंगे। अब मान लीजिए कि वो डिफरेंट लग्न में बैठते हैं, डिफरेंट किस लग्न में क्या पोजीशन बनेगी, क्योंकि आपको बताया कि ये शनि योग कारक होना चाहिए तभी तो अच्छा फल देगा। तो हर एक लग्न में पॉसिबल नहीं है कि वो शनि योग कारक हो जाए, ऐसा नहीं संभव है, बारह लग्न है। तो वो देखते हैं कि किस लग्न में योग कारक और किस लग्न में शश योग बन सकता है, किस में नहीं बन सकता। तो इसमें छः बर्थ चार्ट लिए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः बर्थ चार्ट हैं। हर एक बर्थ चार्ट में दो दो लग्न हैं, एक में जो नंबर लिखे हैं विदाउट सर्किल है, दूसरी लग्न में विद सर्किल वाले नंबर हैं, इसको आप ध्यान दीजिए। तो पहली मेष लग्न लेते हैं, मेष लग्न जिसमें विदाउट सर्किल वाले देखिए सब नंबर्स लिखे हैं। तो इसमें अगर मेष लग्न में आप देखें कि अब शनि की क्या पोजीशन है, शनि योग कारक होना चाहिए, तो शनि की एक राशि यहाँ टेंथ हाउस में, दूसरी राशि यहाँ पर इलेवेंथ हाउस में है। तो यहाँ पर बैठ के केंद्राधिपति जो दोष है इनका वो ख़त्म हुआ, ये तो शुभ हो गए। लेकिन यहाँ बैठ के फिर से ये मतलब वो क्रूर हुए, पापी हुए। तो और इसके अलावा लग्नेश के शत्रु भी हैं, लेकिन चूंकि ये टेंथ हाउस बहुत अच्छा है, टेंथ के लॉर्ड हैं, इसकी वजह से क्या होगा, ये सम हो जाएंगे। यहाँ पर सम का मतलब न तो योग कारक है न मारक है, तो उस केस में ये सम होने से भी ये शश योग बनेगा। तो शश योग कहाँ बनेगा? अब शश योग देखिए, मेष लग्न की कुंडली में एक राशि यहाँ दिखाई दे रही है, सेवेंथ राशि, तो यहाँ पर उच्च के हो जाएंगे, यानी सेवेंथ हाउस में अगर शनि बैठते हैं मेष लग्न में तो यहाँ पर शश योग बनेगा। या अगर यहाँ टेंथ हाउस में बैठते हैं अपनी स्वराशि में, मकर राशि में, तो यहाँ भी ये बनेगा, यानी शश योग बनेगा, राइट। और बनने से ये जो जो आपको फल बताए हाउस वाइज, तो वो सब अच्छे फल मिलेंगे और जनरल रिजल्ट्स हैं वो भी अच्छे मिलेंगे। अब ये सेकंड लग्न की कुंडली, टॉरस लग्न या वृख लग्न की कुंडली देखते हैं। तो वृख लग्न की कुंडली देखिए तो इसमें ये विद सर्किल वाले नंबर पे ध्यान दीजिए। तो एक राशि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, ये ये बने नवमेश, नवमेश या भाग्येश, और दूसरी राशि यहाँ दशमेश है, तो बहुत ही बढ़िया योग कारक हुए। और लग्नेश शुक्र है, इसके मित्र भी हैं, तो ये योग कारक हो गए। तो यहाँ कहाँ बनेगा? यहाँ पर इनकी दो पाँच आठ ग्यारह, इसमें एक ही राशि है यहाँ दशम भाव में, तो सिर्फ टेंथ हाउस में अगर वृख लग्न की कुंडली में, टाउरस लग्न की कुंडली में अगर शनि यहाँ पर बैठते हैं ये टेंथ हाउस में, तब ये शश योग बनेगा, राइट। टेंथ हाउस में बनने से ये योग बनेगा, बैठने से योग बनेगा। अब मिथुन लग्न की कुंडली देखिए, मिथुन जेमिनी लग्न की कुंडली में इसमें विदाउट सर्किल वाले नंबर तीन छः नौ बारह ये है नंबर्स, या ये सब जो बिना सर्किल वाले नंबर, इसमें शनि का नंबर देखिए तो शनि का नंबर है सात आठ नौ दस, ये दस और ग्यारह, राइट। ये क्या हुए, अष्टमेश और नवमेश हुए, नवमेश माने भाग्येश, ये त्रिकोणेश हो गए, ये तो फिर योग कारक हुए। और लग्नेश के लग्नेश यानी बुध के ये मित्र भी हैं, तो इसकी वजह से ये तो योग कारक हुए। अब ये देखिए कि इनकी स्वराशि या उच्च राशि कहाँ है, तो तीन छः नौ बारह इनकी कोई राशि ही नहीं है यहाँ पर। केंद्र स्थान में एक सात दस में इनकी अपनी कोई राशि नहीं है, इसकी वजह से ये योग शश योग मिथुन लग्न की कुंडली में योग कारक है, लेकिन यहाँ नहीं बनेगा। अब ये चौथी लग्न लेते हैं, कर्क लग्न या कैंसर लग्न। इसमें देखिए शनि कहाँ पर है, तो शनि की एक इसमें विद सर्किल वाले नंबर, तो एक सप्तमेश हुए, दूसरा अष्टमेश हो गए, ये तो मारक हो गए, तो मारक होके ये तो बनेगा ही नहीं। जहाँ मारक है वहाँ पर फिर ये शश योग नहीं बनेगा। हालांकि एक राशि देखिए इनकी यहाँ उच्च राशि है फोर्थ स्थान में, और एक राशि स्वराशि सेवेंथ स्थान में है, लेकिन चूंकि ये मारक हैं इसकी वजह से कर्क लग्न की कुंडली में ये योग नहीं बन सकता। अब सिंह लग्न की कुंडली देखिए, इसमें विदाउट सर्किल वाले नंबर्स हैं, तो इसमें सिंह लग्न की कुंडली में शनि देखें कहाँ पर है, तो शनि की एक राशि यहाँ दिखाई दे रही है, ये षष्ठेश है, दूसरी यहाँ पर ये क्या हुए, सप्तमेश हुए, षष्ठेश सप्तमेश होके मारक हो गए। इसके अलावा लग्नेश जो सूर्य है इसके शत्रु भी हैं, तो ये क्या हुए, ये मारक हो गए। अब यहाँ मारक होके ये तो सवाल ही नहीं उठता, यहाँ पर ये नहीं बनेगा, चूँकि मारक है इसकी वजह से यहाँ पर ये योग नहीं बन सकता, राइट। तो हालांकि एक राशि है, देखिए इनकी अपनी स्वराशि यहाँ सेवेंथ स्थान में बैठी है, लेकिन चूंकि मारक हैं इसकी वजह से सिंह लग्न की कुंडली में शश योग नहीं बन सकता। अब ये कन्या लग्न की कुंडली देखिए जिसमें विद सर्किल वाले नंबर्स हैं, तो कन्या लग्न की कुंडली में अगर आप देखें तो एक राशि इनकी यहाँ पर है फिफ्थ स्थान में, एक सिक्स्थ में, यानी ये पंचमेश और षष्ठेश हुए। पंचमेश यानी त्रिकोणेश हैं और लग्नेश बुध के ये मित्र भी हैं, इसकी वजह से क्या हुए, योग कारक हो गए। तो योग कारक हैं, लेकिन अब इनकी कहाँ राशि है देखिए, तो ये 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 इनकी अपनी कोई राशि नहीं है, इनकी अपनी केंद्र स्थान में कोई भी राशि नहीं है, न तो उच्च राशि है न ही स्वराशि है। इसकी वजह से कन्या लग्न की कुंडली में योग कारक होते हुए भी यहाँ शश योग नहीं बनेगा। अब ये लिब्रा लग्न देखते हैं, सेवेंथ लग्न लिब्रा या तुला लग्न की कुंडली में देखिए तो ये विदाउट सर्किल वाले नंबर दस नंबर ग्यारह नंबर, ये क्या हुए, चतुर्थेश और पंचमेश हुए। चतुर्थेश पंचमेश होके तो ये योग कारक, और इसके अलावा लग्नेश शुक्र के ये मित्र भी हैं, इसकी वजह से ये योग कारक हो गए। अब योग कारक होके अब आप देखिए इनकी राशि कहाँ पर, तो एक तो राशि यहाँ पर उच्च के हो जाएंगे, तो अगर लग्न में बैठते हैं शनि तुला लग्न की कुंडली में तो यहाँ शश योग बनेगा, और एक राशि इनकी यहाँ पर फोर्थ स्थान में तो यहाँ भी शश योग बनेगा, यानी लिब्रा लग्न की कुंडली में लग्न में और फोर्थ स्थान में शश योग बनेगा, राइट। अब वृश्चिक लग्न की कुंडली देखते हैं। देखिए वृश्चिक लग्न जिसमें सर्किल वाले नंबर हैं, तो वृश्चिक लग्न की कुंडली में अगर आप देखें तो शनि कहाँ पर है, ये क्या हुए, तृतीयेश थर्ड के लॉर्ड और चतुर्थेश फोर्थ के लॉर्ड हुए, और इसके अलावा लग्नेश शनि लग्नेश मंगल हैं, इनके शत्रु हैं, लेकिन फोर्थ स्थान अच्छा है और मूल त्रिकोण राशि भी इनकी यहीं पर है, तो यहाँ क्या हुए, ये सम हो गए। वृश्चिक लग्न की कुंडली में शनि जो है सम हो गए, सम होके भी बना सकते हैं, यहाँ पर ये अपना शश योग बना सकते हैं। तो इनकी एक राशि यहाँ पर है, देखिए राइट, ये सॉरी एक राशि ये है, देखिए फोर्थ स्थान में अपनी मूल त्रिकोण राशि है। तो अगर शनि यहाँ पर बैठते हैं फोर्थ स्थान में कुंभ लग्न की सॉरी वृश्चिक लग्न की कुंडली या स्कॉर्पियो लग्न की कुंडली में फोर्थ स्थान में शनि बैठकर शश योग बना सकते हैं। यहाँ पर सम है लेकिन ये बनेगा। अब ये धनु लग्न की कुंडली देखते हैं, सेजिटेरियस लग्न की कुंडली देखिए, तो इसमें यहाँ पर शनि की क्या पोजीशन, विदाउट सर्किल वाले नंबर, तो एक राशि यहाँ एक राशि यहाँ, यानी द्वितीयेश और तृतीयेश ये मारक हो गए, द्वितीयेश तृतीयेश होके मारक हुए, और इसके अलावा लग्नेश बृहस्पति के शत्रु हैं तो ये मारक हो गए, यहाँ बनेगा ही नहीं। ये धनु लग्न की कुंडली में ये मारक हैं, चूँकि इसकी वजह से बन ही नहीं सकता यहाँ। अब ये कैप्रिकॉर्न या मकर लग्न की कुंडली देखते हैं, तो मकर लग्न की कुंडली में अगर आप देखें विद सर्किल वाले नंबर, तो एक राशि तो यही है लग्नेश हो गए, और दूसरी राशि यहाँ द्वितीय लग्नेश द्वितीयेश सेकंड के लॉर्ड बन के ये यहाँ पर योग कारक हुए। अब इनकी जहाँ जहाँ राशि है वहाँ पर ये अपना बनाएंगे। तो इसमें एक तो यहीं पर राशि देखिए, लग्न में अगर बैठेंगे तो मकर लग्न की कुंडली में यहाँ शश योग बनेगा। और एक राशि इनकी यहाँ पर देखिए टेंथ स्थान में यहाँ उच्च के हो जाएंगे, एग्जल्टेड, तो यहाँ पर बनेगा। तो लग्न में और सेवेंथ स्थान, टेंथ स्थान में मकर लग्न की कुंडली में शश योग बनेगा। <clears throat> अब ये कुंभ लग्न, एक्वेरियस लग्न की कुंडली देखते हैं, राइट। एक्वेरियस लग्न में एक राशि तो यहीं पर है, देखिए शनि की, ये विदाउट सर्किल वाले नंबर, एक राशि यहाँ यानी द्वादशेश और लग्नेश हुए, लग्नेश है इसलिए योग कारक हो गए। अब इनकी एक राशि यहाँ दिखाई दे रही है, यानी लग्न में बैठकर कुंभ लग्न की कुंडली में यदि शनि लग्न में बैठते हैं एसेंडेंट में, तो उस केस में ये शश योग बनेगा। <clears throat> अब ये मीन या पिशीज लग्न की कुंडली देखिए, इसमें विद सर्किल वाले नंबर, तो शनि एक तो यहाँ देखिए यहाँ दिखाई दे रहे हैं एकादशेश, दूसरा द्वादशेश है, तो ये तो पूरी तरह से मारक हो गए। और लग्नेश बृहस्पति के ये शत्रु भी हैं इसलिए मारक हैं, मारक हैं इसकी वजह से ये शश योग यहाँ नहीं बन सकता, तो मीन लग्न की कुंडली में ये नहीं बनेगा। तो इसको आपको ध्यान से देखिए, इसमें हमने टोटल बारह लग्न की कुंडलियों में बताया ये कहाँ बन सकते हैं और किस जगह बन सकते हैं केंद्र में, तो और कहाँ नहीं बनेंगे, इसके बारे में आपको बताया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पंच महापुरुष योग जैसे आपको बताया, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, अटल बिहारी वाजपेयी की कुंडली में ये शश योग बना हुआ था, राइट। अटल बिहारी वाजपेयी की कुंडली में शश योग था। तो <clears throat> जैसे आपको बताया कि ये पंच महापुरुष योग है और ये व्यक्ति को कहाँ से कहाँ कितना ऊंचा उठाते हैं, उसको कितना मान सम्मान, धन और उसको प्रतिष्ठित, ऐश्वर्यवान सब कुछ बनाते हैं। तो इसके बारे में आपको बताया, इसको आप ध्यान से देखें। एक जनरल पिक्चर बताई, डिफरेंट हाउसेज में या डिफरेंट लग्न में, ये सब आप डिटेल देखिए, इसको स्टडी करिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इम्पोर्टेंट ये सब्जेक्ट है पंच महापुरुष योग। Thank you.